COMPUTER का एंटीवायरस से 30 MCQ प्रश्न देखेंगे जो आपके आने वाले एग्जाम जैसे LABOUR INSPECTOR का जिसका 24 जून को एग्ज़ाम है। उस प्रकार Hostel warden में COMPUTER के 50 नंबर प्रश्न पूछे जाते हैं। शिक्षक भर्ती में भी यहाँ पर आपको COMPUTER से प्रश्न पूछा जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर COMPUTER के एंटीवायरस से पूछे गए प्रश्न जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। पहली बार आए हैं तो चैनल को जल्दी से जाइएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करते हुए चलेगा। सबसे पहले मैं आप सभी को कहना चाहूँगा कि एंटीवायरस यानी कि सॉफ्टवेयर से जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं आपके VYAPAM PSC में, वही प्रश्न मैं लेकर आया हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं तीस MCQ. तो सबसे पहले आप सभी को पहले एंटीवायरस से आप सभी को क्लियर कराने चाहता हूँ। जो एंटीवायरस आपका नॉर्थन है, मैकफी है, क्विक हिल है, एवास्ता, यहाँ से दो से तीन नंबर प्रश्न पूछे जाते हैं। जो आपके एंटीवायरस जितने भी आप सभी देख रहे हैं ये सभी आपके VYAPAM PSC पटवारी वगैरह में पूछे गए हैं। ठीक है, पहली बार आए हैं तो एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ना। चलिए अब देखते हैं एंटीवायरस सॉफ्टवेयर जो आपके नॉर्थन हो गया, मैकफी, क्विक हिल, एवस्त, आरिया, नेपी, वेपर, फोटॉट, कास्पर स्काई, एवीजी, ये सभी क्या एंटीवायरस हैं। उसी प्रकार देखिए सभी आपके एग्जाम में आया हुआ है, जितने भी प्रश्न है मैं आपके लिए लाया हूँ। चाहे VYAPAM पटवारी की तैयारी करे, चाहे LABOUR INSPECTOR की करे, चाहे यहाँ पर शिक्षक भर्ती की करे, चाहे आप कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी करें, यानी कि VYAPAM और पीएससी में ऐसे एग्ज़ाम में प्रश्न पूछा जाता है। तो देखिए जो कास्पर स्काई है आपका एंटीवायरस है, एवीजी भी एवस्त है, ट्रेंड माइक्रो है, the wrapper है जो कि पहला एंटीवायरस है, इसको याद रखना, पहला आधिकारिक एंटीवायरस है आपका the wrapper जो आपके VYAPAM में पूछा गया है। उसी पर commando, zone alarm, wipe road, panda, blood god, ये सब ये वाला छोड़ दो ना, ये पार्ट छोड़ दो, बाकी ये जो जितने भी पार्ट है आपका इसको रट्टा मार लो, है ना, ये आपका रट्टा मार लो। चलिए मैं इस, आप चाहे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ना, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद मैं टोटल तीस MCQ कराने वाला हूँ, बने रहे वीडियो पर लास्ट तक कहीं जाइएगा मत, क्योंकि यहाँ पर आपको पूरा एंटीवायरस से क्वेश्चन आज आपको मिलेगा। कम से कम अगर आपके एग्जाम में आता है तो तीन से चार नंबर यहीं से प्रश्न पूछे जाएंगे, गारंटी लेता हूँ मैं। नहीं आएगा तो वीडियो को स्किप कर देना, वीडियो को डिसलाइक कर देना, ठीक है। चलिए ये सब अगर आपको याद हो नहीं हुआ है तो अगर वीडियो में लास्ट तक नहीं देख पाते कोई दिक्कत नहीं है, आप एक बार वीडियो को क्या करोगे स्किप कर दीजिएगा और इसके बाद आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। चलिए जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो चलिए सो गाइस यहाँ पर हम COMPUTER वायरस से क्वेश्चन देखेंगे जो आपके एंटीवायरस जीके का तीस MCQ प्रश्न देखने वाले हैं। तो सबसे पहले ट्रेंड माइक्रो होता क्या है, तो ट्रेंड माइक्रो एक सॉफ्टवेयर है, एप्लीकेशन, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अभी मैं आपको करा था एंटीवायरस, जो आपका ट्रेंड माइक्रो है ना आपका एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है। तो जैसे कि आपके ऑप्शन ए में दिख रहा होगा यह एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन वायरस का क्या नाम है जो किसी यूजर को यूजफुल एप्लीकेशन होने का दिखावा करता है। कभी भी आपके एग्जाम में पूछ लिया जाए कि उन वायरस का क्या नाम है, एक मिनट ना, उन वायरस का क्या नाम है जो यूज़र को, यानी कि खुद, जैसे कि हम हम यूज़र हैं, मान लीजिए एक कंप्यूटर है, हम एक इंसान है, ठीक है, उसको हम यूज़ कर रहे हैं कंप्यूटर को, तो उस यूज़फुल एप्लीकेशन हो, जैसे अगर कोई भी चित्र वगैरह डाउनलोड कर रहे हैं या फिर वीडियो वगैरह डाउनलोड कर रहे हैं, साउंड डाउनलोड कर रहे हैं, तो आपको मूर्ख बना देगा। जैसे डाउनलोड होगा उसके बाद एरर करके लिख देगा, ये आपको कौन सा है, ट्रोजन हॉर्स। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि ट्रोजन हॉर्स एक एंटीवायरस नहीं है, ठीक है, एंटीवायरस, ठीक है, एक वायरस नहीं है ना। ट्रोजन हॉर्स कभी भी एग्जाम में पूछ लीजिए, वायरस नहीं है, एक ट्रोजन हॉर्स, और मूर्ख बनाने का काम करता है, ठीक है। वीडियो आपको कैसा लग रहा है अगर कमेंट करके बताइएगा। ऐसी और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो पार्ट टू वीडियो आप लेकर जरूर आएंगे, ठीक है। ये आज का जो वीडियो है आपका LABOUR INSPECTOR और हॉस्टल वार्डन और शिक्षक भर्ती के लिए मेन क्लास है, ठीक है। याद रखना इसका एग्ज़ाम आपका, हाँ बिल्कुल, इसका एग्ज़ाम आपका जो LABOUR INSPECTOR का है चौबीस जून को है, यानी कि आपके पास पंद्रह से सोलह दिन बचा हुआ है, ठीक है। मैं इसलिए यही कह रहा हूँ कि अगर आप लोग तैयारी ही करना चाहते हैं तो हमारे क्लास पर अटेंड कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, यानी कि फैलाने वाले वायरस को क्या कहा जाता है, माइको वायरस। क्या कहा जाता है, माइको वायरस, ठीक है, माइको वायरस कहा जाता है। नेक्स्ट है आपका ली हार्ड वायरस कैसे अस्तित्व में आया है, तो कमांड डॉट कॉम। अभी मैं आपको बताऊं, जितने भी अभी अगर आप स्क्रीनशॉट नहीं लिए हैं तो जाइएगा स्टार्टिंग में फिर से आप लोग वीडियो को दोबारा चेक करिएगा, वहां पर आपको पूरा एंटीवायरस से क्वेश्चन कराया हूं जो कि VYAPAM पीएससी में एग्जाम में पूछे जाते हैं। पूरा जितने भी क्वेश्चन में आया वही है पूरा, टोटल बीस से पच्चीस क्वेश्चन है वहाँ पर, बीस से पच्चीस क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर हो जाएगा आपका सी कमांड डॉट कॉम। ये क्या है, आपका एंटीवायरस है, एंटीवायरस है। चलिए कंप्यूटर में फैलने वाला वायरस क्या है, कंप्यूटर प्रोग्राम होता है या फिर कोड होता है। याद रखना कंप्यूटर में फैलने वाला वायरस को क्या कहते हैं, एक कोड भी कहते हैं या फिर एक प्रोग्राम भी कहा जाता है, ठीक है। एक कोड भी या प्रोग्राम भी। जैसे अगर आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन प्रोग्राम दिया रहता है तो प्रोग्राम लगाइएगा, अगर कोड दिया रहता है तो कोड लगाइएगा। तो ऑप्शन बी दिख रहा है यहाँ पर प्रोग्राम, ठीक है, कंप्यूटर प्रोग्राम। व्यक्ति द्वारा अपनी पहचान को गलत बताकर, मान लीजिएगा व्यक्ति द्वारा अपना पहचान को क्या कहते हैं, गलत बताकर गोपनीय जानकारी प्राप्त करता है, वो आपका क्या कहलाएगा, फिशिंग स्कैम कहलाएगा। क्या कहलाएगा, फिशिंग स्कैम कहलाएगा। टाइम बम कब होता है, जो विशिष्ट डाटा के दौरान होता है ना। देखिए मान लीजिएगा एक टाइम बम है, ठीक है, ये आपका कंप्यूटर वाला है ना, ना कि फटाका वाला, ठीक है। जो टाइम बम होता है आपको वायरस होता है जो किसी विशेष डेटा या समय के दौरान होता है, आपके ऑप्शन बी में दिया है। कुछ वायरस के डिलीट प्लेट को क्या कहा जाता है, बम भी कहा जाता है। जैसे डिलीट या प्लेट होता है ना आपका, ये कंप्यूटर का बम भी कहलाता है। क्या कहलाता है, कंप्यूटर का बम कहलाता है। ये आपका एंटीवायरस नहीं है, सॉफ्टवेयर या वायरस है। पहला बूट सेक्टर वायरस आप सभी को मालूम हो कैसे होता है, ब्रेन, ठीक है, B R A I N, brain, ठीक है, ये आपका पहला बूट सेक्टर वायरस है।
पहला कंप्यूटर वायरस यानी कि फर्स्ट कंप्यूटर वायरस का क्या नाम है? तो आपका क्रीपर आएगा, क्रीपर, ठीक है, क्या आएगा? क्रीपर, जो आपका पहला कंप्यूटर वायरस है, याद रखना 1971 के आसपास, ठीक है। एक वायरस और एक सेल्फ रिफ्लेक्टिंग वायरस, इसको याद करने का सबसे आसान तरीका है वर्म आएगा। कैसा आएगा? सेल्फ रिफ्लेक्टिंग प्रोग्राम, यानी कि स्वयं का, स्वयं का या फिर खुद का प्रतियां। कभी भी एग्जाम में स्वयं के खुद की प्रतियां देख लोगे ना, डायरेक्ट वर्म लगा देना। एंटीवायरस क्या होता है? कंप्यूटर कोड होता है। आपको बताना अभी प्रोग्राम को कोड या फिर प्रोग्राम, ठीक। एक कंप्यूटर वायरस होता है, मान लो कंप्यूटर वायरस क्या होता है? जो स्वयं को दोहराता है बार बार। तो एक कंप्यूटर जो प्रोग्राम स्वयं को दोहरा रहा है। चलिए, निम्न में से कौन सा एक प्रकार का वायरस नहीं है? आप सभी को पता है ट्रोजन हार्स क्या है? एक वायरस नहीं है ना, वायरस नहीं है, जबकि यह ट्रोजन हार्स ये आपको डाउनलोड होने का दिखावा करता है। <clears throat> क्या होता है जो ट्रोजन हार्स आपका, निम्न में से कौन सा एक प्रकार का वायरस नहीं है पूछा गया है, तो ट्रोजन हार्स एक वायरस नहीं है, जबकि याद रखना, जबकि आपका ये डाउनलोड होने का दिखावा करता है या आपको मूर्ख बनाता है, आपका हो जाएगा ट्रोजन हार्स। कंप्यूटर का एक मालिक्यूलस कोड है, कंप्यूटर का कौन सा है? मालिक्यूलस, जो स्वयं को अन्य प्रोग्राम, देखिए कभी भी कॉपी करेगा ना वायरस ही कॉपी कर पाता है, तो ऑप्शन बी होगा। उनमें से कौन सा वायरस है जो फैलाने का एक आदर्श तरीका भी है? तो फैलाने का आदर्श तरीका क्या है मालूम है आपको? इंडियन वे को क्या बोलते हैं? ऑफिशियल एंटीवायरस, ऑफिशियल एंटीवायरस कहा जाता है। एप्ली वायरस किस अस्तित्व में आया? तो आपका 90 में ना, एक मिनट, ये आपका आएगा 91, यानी कि 1981 में, ठीक। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ना, जितने भी यहाँ पर जो हमारे चैनल को देख रहे हैं पहली बार आए तो जल्दी से ये सब्सक्राइब कर लीजिएगा। क्लास डेली चल रहा है, क्लास डेली चल रहा है ना, हम्म, बिल्कुल रिकॉर्डेड फॉर्म पर अपलोड किया जा रहा है। आपको डेली क्लास करना चाहते हैं तो एक बार वीडियो याद नहीं होता तो वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा, रिवाइज कर लीजिएगा। अब पढ़ने की आवश्यकता ही नहीं इधर, अब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आपके पास 15 से 16 दिन है, अब क्या नया चैप्टर पढ़ोगे फिर कंप्यूटर में? हाँ, रिवाइज़ करो ना जो भी मैं करा रहा हूँ, बिल्कुल यहाँ पर रिवाइज़ कीजिए ना कि अब फिर ये पूछते हो कि सर आप न्यू चैप्टर कब लाओगे। भाई आप LABOUR INSPECTOR की तैयारी कर रहे हो, फिर पढ़ाऊँगा कब मैं आपको फिर, हैं पहले से कंप्लीट हो चुका है और भी वैकेंसी की तैयारी करना चाहते हैं तो प्ले लिस्ट के माध्यम से जाइएगा, देख लीजिएगा, है ना। और बार बार यहाँ पर कमेंट ना करें कि सर फिर से क्लास लो, ऐसा नहीं होता ना। आप प्ले लिस्ट पर जाओ हमारे, वहाँ पर पूरा क्लासेस मिल जाएगी। हाँ, शिक्षक भर्ती के एग्ज़ाम आपका 10 जून को है ना, टाइम नहीं है आपके पास।
कल शायद आईटीआई वालों का है, आईटीआई वालों का एग्ज़ाम है। कल क्या है, आठ है क्या, आठ तारीख? हाँ, आईटीआई जो नौ सौ बीस पदों पर जो वैकेंसी निकला था शायद वही वाला होगा जो इसका एग्ज़ाम है कल, ठीक है। तो देखिए जो उन्नीस सौ इक्यासी के मध्य नाम एप्पल कंप्यूटर जानते हो, ये आपका सेकंड होगा, एप्पल कंप्यूटर का सेकंड पार्ट। वायरस विभिन्न तरीकों से पता लगा सकता है, कितने तरीकों से, दो, तीन, चार, पाँच, कितने तरीके से खुद को छुपाता है, जल्दी से आप लोग बताएं कमेंट करके। आपके कंप्यूटर के हार्ड डिस्क में वायरस लाने के सबसे आसान तरीका है ईमेल को खोलोगे। जब भी अगर आप ईमेल खोलते हैं ना, डायरेक्ट आपका ईमेल में सीधा घुसेगा वायरस, इंस्टॉल हो जाता है, डायरेक्ट डायरेक्ट एक्शन इंस्टॉल होता है ना, वायरस ही इंस्टॉल होगा, डायरेक्ट एक्शन वाला वायरस ही इंस्टॉल होता है और कुछ नहीं होता है। डायरेक्ट एक्शन वायरस को क्या करते हैं, खाली स्थान के रूप में जाना है नॉन रेसिडेंट, ठीक है, नॉन रेसिडेंट वायरस। एक्सक्यूट के होने के साथ बूस्ट सेक्टर को इफेक्ट करता है, यह आपको मल्टीपर्पटाइज वायरस है, ठीक। खाली स्थान को पहचानना मुश्किल ही नामुमकिन है, ये याद रखना ना, पॉलीमॉर्फिक वायरस है, पॉलीमॉर्फिक वायरस जब वो कभी पहचानना मुश्किल ही नामुमकिन, क्योंकि वे अपने प्रकार के टाइप्स के हस्ताक्षर सिंह को बदल देते हैं, समझ रहे। पॉलीमॉर्फिक का मतलब होता है कि उसको पहचानना मुश्किल है, क्यों, अगर हम इस प्रकार साइन किए रहते हैं तो डबल हम इस प्रकार साइन नहीं कर पाएंगे। देखो जैसे कि अगर मैं इस प्रकार एक मिनट ना, जैसे कि अगर मैं आपको इस प्रकार साइन करके दिखा रहा हूँ तो डबल वो आपको इस प्रकार साइन नहीं कर पाएगा, उसको चेंज कर देगा वो। कौन है, पॉलीमॉर्फिक वायरस है जो, जैसे कि अगर आप सिग्नेचर वगैरह करते हो ना, जैसे मान लीजिए ये आपका सिग्नेचर है, तो पॉलीमॉर्फिक जो वायरस होता है डायरेक्ट इसको चेंज कर देगा, समझ में आया। उस फाइलों को डिलीट कर दे जो संक्रमित करती है, मतलब उन फाइल को डिलीट कर देता है जो संक्रमित करती है, उसे अवर वाइट कहते हैं, अवर वाइट, अवर वाइट वायरस कहते हैं। क्या कहते हैं, अवर वाइट वायरस कहते हैं। क्योंकि देखिए एक बार समझ लीजिएगा, जो उन सभी फाइलों को क्या कह देता है, उन मान लीजिएगा सभी फाइल है तो उन सभी फाइलों को डिलीट कर देता है जो इसे संक्रमित करता है। मान लीजिए कंप्यूटर है, कंप्यूटर में फाइल है जो इतना तरह का फाइल वगैरह है, उसको क्यों डिलीट करता है, क्योंकि ओवरलोड हो जाता है, है ना। क्या काविटी वायरस का है, काविटी आपका space filler virus, space filler. चलिए कौन सा कारण लोगों को कंप्यूटर वायरस से संतुष्ट सेटिस्फाई नहीं कर पाता, तो संरक्षण, संरक्षण जो है आपका सेटिस्फाई नहीं कर पाता। कौन सा प्रकार का प्रोग्राम है जो होने का दिखावा, कभी भी दिखावा करेगा फिर मूर्ख बनाएगा, है ना। वर्णित है आपको ट्रोजन ही है, ट्रोजन हार्स, और जो ट्रोजन हार्स है आपका एंटीवायरस नहीं है।
हाँ चलिए अब फिर से देखिए एग्जाम में बार बार कौन सा सॉफ्टवेयर का प्रकार जो स्वयं की प्रतियाँ, कभी स्वयं की प्रतिकृति, स्वयं की प्रतियाँ सेल्फ रिफ्लेक्टिंग पूछेगा, वर्म लगाओगे। बूट्स क्या है? एक वायरस है। ट्रोजन हॉर्स एक एंटीवायरस है, मतलब वायरस ही नहीं है, वो मूर्ख बनाता है बस। लास्ट क्वेश्चन देखें, कौन सा एक प्रोग्राम है जो लोग कहते हैं यूजर इंटरवेशनल के साथ नकल करने में सक्षम है? तो वायरस ही एक ऐसा जो है फाइल है जो नकल ही करता है, वायरस याद रखना। ट्रोजन हॉर्स क्या है? वायरस नहीं है, और डाउनलोड होने का दिखावा करता है, मूर्ख बनाता है। आप सभी के लिए। हाँ, और क्वेश्चन देख लें क्या, तीस क्वेश्चन मैंने बोला था, लेकिन चलिए और आप लोगों को क्वेश्चन देखना है देख सकते हैं। कौन सा एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जो एक बार में अपने कंप्यूटर पर इंस्टॉल हो जाता है और आपके इंटरनेट ब्राउजिंग को आदतों को ट्रैक करता है और वहाँ पर सब्जेक्ट को संबंधित में जान पे पोज में भेजता है, एडवेयर कहलाता है। ठीक है, पैंतीस क्वेश्चन देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सॉफ्टवेयर प्रोग्राम जिसे कंप्यूटर यूजर को शोषण करने के लिए डिज़ाइन किया जाता है, computer virus, worm, trojan and adware को करने वाला व्यापक है मालवेयर। सबसे इम्पोर्टेंट देखिए ये क्या कहता है कि ऐसा सॉफ्टवेयर प्रोग्राम जिसे कंप्यूटर यूज़ कर शोषण करने के लिए डिज़ाइन किया गया है और यह computer virus, worm, trojan, adware आदि को कवर करने वाला एक व्यापक शब्द होता है मालवेयर प्रोग्राम। क्या होता है? एक ऐसा मालवेयर प्रोग्राम है जो कंप्यूटर वायरस से संबंधित होता है, उसको मालवेयर प्रोग्राम कहा जाता है। वह कौन सा सॉफ्टवेयर है जब कंप्यूटर पर डाउनलोड किया जाता है और आपकी हार्ड ड्राइव में निजी जानकारी आपके इंटरनेट ब्राउजिंग के लिए स्कैन होती है, आपका स्पेवेयर, स्पाईवेयर। ठीक है, चलिए देखते हैं। इसके बाद है कंप्यूटर प्रोग्रामों जो हैकर को द्वारा अपने कंप्यूटर को रूट या एडमिनिस्ट्रेटिव करके एक्सेस करने के लिए डिज़ाइन किया जाता है, रूट किट्स कहलाता है। उसी प्रकार आपका 35 क्वेश्चन कहता है कि वह कंप्यूटर अटैक्ट जो संचरित नेटवर्क को सोचे पकड़ों में कैप्चर के लिए केंद्रित अन्य वह कंप्यूटर की इसी प्रकार की जानकारी तादाद में डाटा समेत को पढ़ना होता है, ये आपका इस प्रकार कहलाएगा। टोटल 35 क्वेश्चन हमने देखा है। वीडियो आपको कैसा लगता है कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिएगा, अधिक से जानकारी के लिए शेयर कीजिएगा। ऐसी और वीडियो चाहते हो तो बिल्कुल लाइक करके सब्सक्राइब।